Hello guys, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे। आपने बहुत से smartphone यूज़ किए होंगे और मार्केट में आए दिन नए smartphone आते ही रहते हैं। तो गाइस उसी लिस्ट में मैं आपके लिए लेके आया हूँ दो हज़ार बाईस के टॉप फाइव ज़बरदस्त फ़ोन्स। और आज की इस वीडियो में इन टॉप फाइव फ़ोन्स के बारे में बात करेंगे, इनके कंप्लीट फीचर्स के बारे में बात करेंगे। और गाइस आप नंबर दो और नंबर वन phone को मिस मत करना, वो बहुत ही कमाल की phone है। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। Number five, Vivo X seventy pro. तो गाइस अगर इस phone की फीचर्स की बात करें तो आप जानते ही होंगे vivo के फ़ोन्स में camera बहुत ही गजब के होते हैं, बट अब इनके और भी फीचर्स काफ़ी बेहतरीन आने लगे हैं। तो चलिए एक एक करके इन फीचर्स की बात कर लेते हैं। तो गाइस अगर सबसे पहले इस phone की डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पर आपको सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस की डिस्प्ले मिल जाती है। तो अगर बात करें इस phone की प्रोसेसर और android वर्जन की, तो यहाँ पे आपको Qualcomm Snapdragon triple eight plus five G processor मिल जाता है। और अगर हम इसके android वर्जन की अगर बात करें तो यहाँ आपको android इलेवन मिल जाता है। तो चलिए अब इसके कैमरास की भी बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको बैक में क्वाड camera मिल जाता है, जिसमें आपको cameras fifty megapixel, forty eight megapixel, twelve megapixel, eight megapixel मिल जाते हैं, जिससे आप थर्टी एफ पी एस पर एट के की रिकॉर्डिंग कर सकते हो। तो अब इसके फ्रंट camera की बात कर लेते हैं। फ्रंट camera में आपको बत्तीस मेगापिक्सल का camera मिल जाता है। गाइस अगर इसकी बैटरी की बात करें तो यहाँ पे आपको पैंतालीस सौ एम एच की बैटरी मिल जाती है। और अगर इस phone की स्टोरेज के बारे में बात करें तो आपके होश उड़ने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको ट्वेल्व जी बी रैम मिल जाती है, प्लस आपको दो सौ छप्पन जी बी रोम मिल जाती है। तो चलिए अब आखिरी में इसके प्राइस के बारे में बात कर ही लेते हैं। तो ये phone आपको पड़ जाता है seventy nine thousand nine hundred ninety rupees का। Number four, Asus R O G. Guys इस phone के बारे में मैं आपको क्या ही बताऊं, ज़्यादातर लोग इस phone के बारे में जानते होंगे। ये एक Gaming Phone है जिसकी फीचर्स बहुत ही औसम है। तो चलिए एक एक करके इनकी फीचर्स के बारे में जान लेते हैं। तो सबसे पहले इसकी डिस्प्ले से शुरू करते हैं। यहाँ पर आपको सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस की डिस्प्ले मिल जाती है, वो भी गोरिल्ला ग्लास प्रोटेक्शन के साथ। अब आगे बढ़ते हैं और इसके प्रोसेसर की बात कर लेते हैं। तो यहाँ आपको स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट का ज़बरदस्त प्रोसेसर मिल जाता है। और इसके android वर्जन की अगर बात करें तो यहाँ आपको android इलेवन मिल जाता है। तो अब इसके अगर कैमरास की बात करें तो यहाँ आपको चौंसठ मेगापिक्सल, तेरह मेगापिक्सल और पाँच मेगापिक्सल का कैमरास मिल जाते हैं, जिससे आप थर्टी एफ पी एस में एट के की रिकॉर्डिंग कर सकते हो। अब अगर बात करें इसके फ्रंट कैमरा की तो यहाँ आपको फ्रंट कैमरा में चौबीस मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है, जिससे आप अपनी बहुत ही गजब की सेल्फी क्लिक कर सकते हो। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और इसकी बैटरी के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ आपको छह हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है, वो भी फास्ट चार्जिंग के साथ। और यहाँ स्टोरेज में आपको ट्वेल्व जी बी रैम और रोम यानी कि इंटरनल स्टोरेज आपको पाँच सौ बारह जी बी मिल जाती है। तो चलिए अब इसके फाइनली प्राइस के बारे में भी बात कर लेते हैं। तो ये आपको फिफ्टी एट थाउजेंड रुपीज़ का मिल जाता है। Number three, I Q double O nine pro. Guys अगर इस phone के फीचर्स के बारे में बात करें तो आपको इसकी display six point seven inches की मिल जाती है और साथ में आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी मिल जाता है। और अब आगे बढ़ते हैं और इसके प्रोसेसर के बारे में भी बात करते हैं। तो यहाँ आपको Snapdragon eight generation octa core processor मिल जाता है। और इसके android वर्जन की अगर बात करें तो यहाँ आपको android इलेवन मिल जाता है। तो अब इसके कैमरास की बात कर लेते हैं। यहाँ पे आपको डुअल फिफ्टी मेगापिक्सल कैमरा और एक सोलह मेगापिक्सल कैमरा मिल जाता है, जिससे आप थर्टी एफ पी एस में एट के रिकॉर्डिंग कर सकते हो। और साथ ही अगर इसके फ्रंट कैमरा की बात करें तो यहाँ पे आपको सोलह मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिल जाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और इसकी बैटरी के बारे में बात करते हैं। यहाँ आपको four thousand seven hundred M H की बैटरी मिल जाती है, वो भी वन ट्वेंटी वाट की फास्ट चार्जिंग के साथ। और इसे आप वायरलेस भी चार्ज कर सकते हो। और यहाँ पे आपको स्टोरेज एट जी बी मिल जाती है और आपको इंटरनल स्टोरेज दो सौ छप्पन जी बी मिल जाती है। तो चलिए अब इसके प्राइस के बारे में बात कर लेते हैं। ये phone आपको सिक्सटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ में मिल जाता है। Number two, iPhone thirteen pro max. दोस्तों iphone के बारे में कौन नहीं जानता है, हम में से ज़्यादातर लोग iphone को बाय करना चाहते हैं। बट गाइस क्या आप iphone के कंप्लीट फीचर्स के बारे में जानते हैं? अगर आप नहीं जानते हैं तो वीडियो को आप पूरा अंत तक देखिए। तो सबसे पहले बात करते हैं इसकी डिस्प्ले से। तो यहाँ पे आपको सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस की डिस्प्ले मिल जाती है। और अगर इसकी प्रोसेसर की बात करें, A fifteen bionic chip processor मिल जाता है। तो अब इसके कैमरास की बात करें तो यहाँ पर ट्वेल्व मेगापिक्सल के ट्रिपल कैमरा मिल जाते हैं, जिससे आप फोर के में थर्टी एफ पी एस और सिक्सटी एफ पी एस में रिकॉर्डिंग कर सकते हो। अब अगर बात करें इसके फ्रंट कैमरास की तो यहाँ आपको ट्वेल्व मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और इसकी बैटरी के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ आपको तिरालीस सौ एम एच की बैटरी मिल जाती है, वो भी ट्वेंटी वाट की फास्ट चार्जिंग के साथ। और इसकी स्टोरेज की अगर बात करें तो यहाँ पे आपको सिक्स जी बी रैम मिल जाती है और इंटरनल स्टोरेज में आपको एक सौ अट्ठाईस जी बी मिल जाती है। तो चलिए आप फाइनली इसके प्राइस के बारे में बात कर लेते हैं। ये आपको one lakh twenty six thousand rupees का मिल जाता है। Number one, Samsung Galaxy S twenty two ultra. Guys अगर इस phone के फीचर्स के बारे में बात करें तो यहाँ आपको इसकी डिस्प्ले में छह पॉइंट आठ इंचेस की डिस्प्ले मिल जाती है और साथ में आपको एक सौ बीस गीगाहर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी मिल जाता है। इसके प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ आपको Qualcomm S M eight four five zero Snapdragon eight generation one का प्रोसेसर मिल जाता है। तो चलिए अब इसके कैमरास की बात कर लेते हैं। तो यहाँ आपको twelve megapixel, one hundred eight megapixel, ten megapixel और एक टेन मेगापिक्सल का कैमरास मिल जाता है। तो बात करें इसके फ्रंट camera की तो यहाँ पर आपको चालीस मेगापिक्सल का फ्रंट camera मिल जाता है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और इसकी बैटरी के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है, वो भी पैंतालीस वाट की फास्ट चार्जिंग के साथ। यहाँ पे आप स्टोरेज में आपको ट्वेल्व जी बी रैम और इंटरनल स्टोरेज में आपको दो सौ छप्पन जी बी मिल जाती है। तो चलिए अब इसके प्राइस के बारे में भी बात कर लेते हैं। तो ये आपको one lakh ten thousand rupees में मिल जाता है। तो गाइस ये थे दो हज़ार बाईस के top best phones. I hope आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। गाइस आप कमेंट करके ज़रूर बताइए इनमें से कौन सा phone आपको पसंद है और इस वीडियो से आपको कुछ नई इन्फॉर्मेशन मिली हो तो वीडियो को आप लाइक करके अपने फ्रेंड के साथ जरूर शेयर करिए और ऐसी और वीडियोस देखने के लिए Techzy Tech channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करिए। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।